रुक्वेस्ट जो हमारी हैं मेरी अपनी इंडिविजल कैपिसिटी पे भी है और इतने भी डियेचे सिटी कराची का काम करते हैं असामें को वियर्स मैं सेदार उसामा सेल मेंजर अबुदस्टेट टी एचे कराची थमनिल को आपने देखे लिया होगा एक रुक्वेस्ट है और एक अच्छी न्यूस भी है पहले अपने तमाम लॉटी को इंवेस्टर को खुशखबी दूँगा जिस चीज का हमें डेव फ सिटी कराची की डेवलेप्मेंट के हवाले से डिसीजन देंगे तो बहुत अच्छा इनिशेटीव है डियेचे का कि उन्होंने डियेची के अलग पूरी मैनेजमेंट कर दी है और खास तौर पे अडिनिस्टेटर कर दी है जो के यकीना जिनकी भी डियेचे सिटी कराची म कोई एसा रिप्रेजेटेटिव हो जो खास तोर पर सिर्फ फोकस है उनका डियेचे सिटी कराची में हो तो वंस अगें बहुत बहुत शुकरिया डियेचे के आप ने डियेचे मेनेजमेंट के लिए उनसे कुछ रिक्वेस्ट हैं जैसा कि आप सब लोग को मालूम है कि डि प्रवाल से कुछ गुजारीशा थी जो मैं और करना चाहा रहा था पहले इस पर प्रत ट्रांसफर को्छलु किल je निए崏 के वाले से कुछ गुजारीश जब नहीं के सब्मीशन में लिए व inner should के लिए क्यूंके अबี้ जिए लि advertisements आज की मार्केट में ले लिया गया है थोड़ा सा जल्दी लिया है बट अच्छी बात है चले ले लिया देर आई दुरुस्ताई आज निकल ये फैसला होना था आज हो गया तो नो इसूद अट-बट डी एचे सिटी कराची के एडमिस्टेटर से में रुक्वेस्ट कराची के लिए बीगाए बहुत अच्छा हो जाएगा उससे पहले सबसे एहम अमल जो होता है और उसके बाद टांसवर होते हैं तो कुछ मैंने घुजारिशात लिखी है कुछ स्टैप है मैं नोट कराना चाओंगा आप से कोई मिसना हो जाए पैरा स्टैप मैं आपको पाइल की तरह हमें जाना चाहिए जो कि बहुत पॉजिटीव होगा डियर चेटी कराची के लिए और हम सब के लिए भी तो कि आज मार्केट काफी जारा स्लो है आपको बता है कोई भी पाइल या प्लॉट बिखता है जारा जो मार्केट में सेल पर्चेस हो रही है और कोई सेविंग नहीं होगी और यह जो डिशीजन है यह बहुत नेगेटिव साबित होगा तो इसका मेरी एक सजेशन है आपको बाकि आप लोग बड़े हैं डियर चेटी का दर्ड रखते हैं आप बहतर डिसीजन कर सकते हैं कि डियर चेटी कराची के ट्रांसफर का जो प्रोसीजर है वन विड़ो ऑप्रेशन होना चाहिए और एंडी सी जो पहले होती है वह मैं आपको रुक्वेस्ट करूंगा कि एंडी सी जो है ऑल्लाइन हम अप्लाइक कर दें ताकि उसमें भी हमारा जो जाने वाला स्टैप है वो खतम हो जाए दूसरी बात यह के वहां जाहर बत है जब यहां से लॉटी जाएगा कैश करी करके नहीं जाएगा तो वहां बैंकिंग सेक्टर जो है जो के अच्छी बात है कि असकरी बैंक यह दोनों बैंक मौझूद है शायद और भी एकात हो बट यह दोनों मेरी नजर से गुज़र चुके है यह मौझूद है तो वहां कम से कम बैंकिंग सेक्टर को आप लोगों को पाबंद करना है कि वहां कैश फ्लो होना चाहिए कम से कम फाइफ मिलियन टू वन क्रोड ताकि कैश ट्रांजक्शन जाहरा होती है तो यहां से कैश कर्के ना ले जाना पड़े वहीं बैंक से हम ले ले लें दूसरी बात किये के जैसे सोचल मेडिया पर मैं काम कर रहा हूं तो आप से कराची की मेनेजमेंट को भी मार्केटिंग के लिए काम करना होगा क्योंकि जो मार्केटिंग आप कर सकते हैं उतनी हमारी अप्रोच नहीं है इंडिविजली जब दिएचे खुद किसी चीज की मार्केट कातर डेफिनेटली उसका बेनिफिट मिलता है बाकी जैसे दूसरे डियेचेस कर रहे हैं मुलतान हो गया गोलता हो गया तो मेरी रिक्वेस्ट है कि डियेचेसी की मैनेजमेंट को भी इस स्टेप को फॉरी तोर पे स्टार्ट करना चाहिए क्योंकि जो चीज डिखती है वह बनवाए जाए जाए फौरी तोर पे और यह सब चीज़े ऐसी है और डिवलेप्मेंट का जो काम है बैक सेक्टर में चल रही है और बुश कटेंगे छोटी छोटी चीज़े ऐसी है आप बहतर समझते हैं यकिनान आपने साइट का विजिट भी किया होगा बहुत से फ्लॉ पर जाएगा हम बुशी होंगी तो यकीनान बहुत नेगिटिव इंपक्ट पड़ेगा तो कार्ड़ी हास कर स्टार्टिंग के जो सेक्टर हैं थ्री फाइव सेवन नाइन थर्टीन इन सेक्टर में जो है बुशी बगरा की सफाई का काम फिल फॉर कराना चाहिए अपनी ए हर सेक्टर में कुछ ना कुछ होना चाहिए कहीं मॉस्क स्टार्ट हो जाए कहीं विलास आजाएं बेशक्त बहुत जहरा कॉंटिटी में ना आए पच्छीस पच्छीस आजाए इसमें यह होगा कि जो इन्वेस्टर है जो खुद बनाने की तरफ जा रहा है उनको भी थोड अपले दो साल के बाद बहुत अच्छी पोजिशन में होगा मगर यह जो पार्क छे स्टैप मैंने बताए यह आपसे रुक्वेस्ट है कि इन सब चीजों को जल्द से जल्द अप्लाय करवा दीजिए ताकि हम सब के लिए इसानी हो हास का जो ट्रांसफर का प्रोसीजर है वन विंडो प्लीज करवाएं अगर वन विंडो नहीं होता तो आप खुद आप सोचें कि यहां से हम वहां जाते हैं एक प्लॉट पे पांच दिन या चार दिन लगना उसका मतलब है कि फिर ट्रांजक्शन ही बंद हो जाएगी तो प्लीज इस चीज़ को आप बहुत सीरि कि वैली में दरज़ेज परना पंदा साल से पहले से प्रॉट नहीं है यह सब चीज़ें होंगी तो उनकी इन्वेस्टमेंट्स भी मल्टिप्लाइए होंगी आगे दियाच नौ कि नौत आ रहा है यह सटी कराची नौत बहुत सी चीज़ें और आ रही हैं बहुत सी इन्शाललाग, डियएचा सिटी कराची, कराची में हैं, कराची सबसे बड़ा शेर है और डियएचा सिटी कराची को फलता फुलता हुआ, बाकि सब डीएचा देखेंगे, तो आप से रुक्वेस्ट है, इन सब रुक्वेस्ट जो हमारी हैं, मेरी अपनी इंडिविजल कैप अबादी होगी और हम अपने गर भी सबसे पहले महां बनाएंगे बहुत बहुत शुक्रिया अल्लाँ अपिस